नमस्कार, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Sudesh Chaudhary. आज हम करने जा रहे हैं आठवीं कक्षा की जो व्याकरण है उसका प्रथम अध्याय, भाषा, लिपि और व्याकरण। तो चलिए आरंभ करते हैं।
तो चलिए आरंभ करते हैं। अपने भावों और विचारों को व्यक्त करने का एकमात्र साधन भाषा है। मानव समाज में रहता है और अपने भावों और विचारों को एक दूसरे के साथ बांटता है। इसी प्रकार मनुष्य में इतनी प्रगति की है। यदि भाषा न होती तो ज्ञान का प्रचार प्रसार भी नहीं हो सकता था। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के भावों और विचारों को बोलकर और लिखकर प्रकट करता है। तो देखिए, इसमें बताया गया है कि जो भाषा किसे कहते हैं, वह साधन जिसके माध्यम से हम अपने मन में जो भी जो भी भाव पैदा होते हैं फिर उनको विचारों का रूप देकर व्यक्त कर देते हैं। और वो क्या कैसे कर पाते हैं, या तो हम लिख कर कर पाते हैं, जैसे हम किसी को लेटर लिखते हैं, पत्र लिखते हैं, हम अपनी खुशी बताते हैं, गम बताते हैं, या फिर हम किसी से जब बात करते हैं तो अपने भाव और विचारों को बताते हैं। जिस प्रकार से अब मैं बोलकर अपनी मौखिक अभिव्यक्ति के माध्यम से आपको बता रही हूँ। तो ये सब क्या है, ये भाषा है। और ये विचारों का आदान प्रदान संभव क्यों हो पाया है, ये भाषा की वजह से ही संभव हो पाया है। और अगर भाषा ना होती तो वो जो ज्ञान आज हम ले रहे हैं उसका प्रचार प्रसार भी नहीं हो पाता। अब देखिए यहाँ पर जो आपके सामने चित्र है उसमें चित्र के माध्यम से बताया गया है कि किस प्रकार से हम भाषा के माध्यम से अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं।
हम जो
चित्र के माध्यम से जो अभिव्यक्ति की गई है उसे देखते हैं। माँ, आज मुझे स्कूल में आने में थोड़ी देर हो जाएगी। अब माँ जब बच्चा टेलीफोन के माध्यम से माँ को बताता है तो माँ पूछती है क्यों, तो बच्चा कहता है कि कल जिस इस बच्चे का नाम है राहुल, तो राहुल कहता है कि कल मेरे स्कूल में हस्तकला प्रदर्शनी का आयोजन है, इसके लिए स्कूल में कुछ तैयारियां करनी है। माँ कहती है ठीक है। फिर अगले दिन माँ अखबार पढ़ते हुए राहुल से बोली, राहुल तुम्हारे स्कूल में कल जो हस्तकला प्रदर्शनी लगी थी उसके बारे में आज के अखबार में छपा है। इसमें लिखा है बच्चों ने इस प्रदर्शनी में अनेक तरह की चीज़ें अपने हाथों से बनाकर लगाई थी। इस प्रदर्शनी में सभी बच्चों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा अभी जो विषय हमने उपरोक्त विषय जो पढ़ा उसी से संबंधित कुछ प्रश्न हैं यहाँ पर, इसे हम हल करेंगे।
लिया।
स्कूल से देर से आने की सूचना राहुल ने अपनी माँ को कैसे दी?
टेलीफोन के माध्यम से, मौखिक अभिव्यक्ति के माध्यम से। राहुल की माँ को कैसे पता चला कि आज राहुल स्कूल से देर से आएगा? जब राहुल ने टेलीफोन किया और राहुल की माँ ने राहुल के विचारों को सुना। कहने का भाव ये है कि यहाँ मौखिक अभिव्यक्ति की बात की गई है। एक तरफ से राहुल ने कुछ कहा और अपने विचार प्रकट किए और जो राहुल की माँ है उसने, उन्होंने राहुल के विचारों को समझा। दूसरा है, संवाददाता ने हस्तकला प्रदर्शनी की सूचना लोगों तक कैसे पहुंचाई? लिखित जो भाषा है उसके माध्यम से, यानी अखबार के माध्यम से। राहुल की माँ को कैसे जानकारी मिली कि हस्तकला प्रदर्शनी में बच्चों ने अनेक तरह की चीज़ें बनाई थी? जब राहुल की माँ ने अखबार पढ़ा, यानी कि जो संवाददाता है उन्होंने लिखित अभिव्यक्ति व्यक्त की, तो जो राहुल की माँ है उन्होंने लिखित अभिव्यक्ति को पढ़ा। यानी कि कहने का भाव है कि इन प्रश्न से आपको ये बताया जा रहा है कि जो विचार हम बोलकर प्रकट करते हैं उन विचारों को सामने वाला व्यक्ति समझ लेता है और समझकर अपने विचार प्रकट करता है। ठीक उसी प्रकार से अगर भाषा का लिखित रूप होता है तो हम अपने विचार लिखकर प्रकट करते हैं और सामने वाला व्यक्ति उसे पढ़कर समझ लेता है। अब आप समझ गए होंगे कि हम अपने विचारों का आदान प्रदान बोलकर, सुनकर, लिखकर और पढ़कर करते हैं। इसे ही भाषा कहते हैं।
सामने
दो चित्र बने हुए हैं जिसे दो बच्चे देख रहे हैं। तो निम्नांकित चित्रों के माध्यम से चित्रों को देखिए और नीचे लिखिए लिखिए कि चित्र क्या समझा रहे हैं। अब ये चित्र आप, आपने सड़क के किनारे अथवा किसी सार्वजनिक स्थान पर अवश्य ही देखे होंगे। ये संकेत की भाषा में हमें कुछ समझा रहे हैं। इन्हें हम समझ सकते हैं कि हॉर्न नहीं बजाना तथा यू टर्न नहीं लेना। लेकिन इन संकेतों के से सारी बातें और भाव व्यक्त नहीं हो सकते। अतः सारे भावों और विचारों की, की पूरी तरह अभिव्यक्ति के लिए हमें भाषा की आवश्यकता होती है। यह वरदान केवल मनुष्य को ही प्राप्त है कि वह भाषा का प्रयोग कर सकता है। संसार के अन्य सभी जीवों को एक ही ध्वनि का उच्चारण आता है, जैसे चूहे को चू चू, कुत्ते को भो भो आदि। मनुष्य ने अपने अनेक ध्वनि संकेतों से भाषा को विकसित किया है, विकसित कर लिया है। तो अब देखिए, आपको लिखना है इसके नीचे जो पहला है वो निषेध का निशा, निशान है, जिसमें बजाया बताया गया है कि हॉर्न नहीं बजाना है, और जो दूसरा है उसमें निशान दिया गया है कि यू टर्न नहीं लेना है। तो पहले हमारी जो भाषा थी वो तीन तरह की मानी जाती थी, मौखिक, लिखित और सांकेतिक। लेकिन अब सांकेतिक भाषा को भाषा में सम्मिलित नहीं किया जाता, क्योंकि सांकेतिक भाषा भाषा से पूर्ण रूप से भावों और विचारों की अभिव्यक्ति नहीं हो पाती।
अब देखिए परिभाषा दी गई है, वे ध्वनि चिन्ह जिनके माध्यम से मनुष्य अपने भावों और विचारों को व्यक्त करता है वह क्या कहलाती है? वह भाषा कहलाती है। जब हम लिखित भाषा, सबसे पहले मनुष्य ने सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया, फिर मनुष्य ने जैसे जैसे मनुष्य का विकास हुआ तो चित्रों के माध्यम से अपने विचारों की अभिव्यक्ति करने लगे। लेकिन फिर और जैसे ही समय बढ़ा तो जो मानव है वो जैसे कुत्ते बिल्ली की तरह कुछ ऐसी आवाज़ें, कुछ ध्वनियाँ करना उन्होंने आरंभ कर दिया। लेकिन धीरे धीरे जब उनको पता लगा कि कुछ ध्वनियाँ हैं जिनके माध्यम से वो कुछ जैसे बोल सकते हैं, अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर सकते हैं, इस प्रकार से भाषा का विकास हुआ। जब भाषा का विकास हुआ तो एक आवश्यकता और सामने आई कि किस प्रकार से हम अपने विचारों को आने वाली पीढ़ी के लिए संजो कर रख सकते हैं। तो ऐसे में क्या था कि जो भाषा थी उसको एक लिखित रूप देना आवश्यक हो गया था कि जिसके माध्यम से हम आज जो सोच रहे हैं, आज जो कर रहे हैं, वो हमारे आने वाली पीढ़ी उसे समझ सके। तो जो ध्वनि, जो चिन्ह, जो ध्वनि, जो भाषा, जो व्यक्ति मानव ने जिस भाषा का विकास किया उसको बोला, धीरे धीरे उनको एक चिन्ह दे दिया गया, जैसे अ, आ, ई, सारे एक ध्वनि चिन्ह है, इनसे ही मिलकर शब्द बनते हैं और शब्दों से मिलकर वाक्य बनते हैं। और इस प्रकार से हमारे भाषा को एक लिखित रूप प्राप्त हुआ। इसलिए जो लिखित और मौखिक दोनों ही रूप है वो भाषा के अंतर्गत। भाषा के रूप कितने होते हैं? देखिए, भाषा के दो रूप होते हैं, ये तो आप लोग भी जानते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। अभी अभी हमने कहा था, पीछे इसी की चर्चा की थी। और मौखिक भाषा किसे कहते हैं? भाषा का वह रूप जिसमें वक्ता अपनी बात बोलकर समझाता है और श्रोता सुनकर समझता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे राहुल ने मौखिक भाषा का प्रयोग कर कर अपनी माँ को अपने स्कूल में देर से आने की सूचना दी और उनकी माँ ने जो उसे समझ भी लिया। सौम्या ने अपने यहाँ चित्र के माध्यम से बताया गया है कि मौखिक भाषा का एक रूप दिखाया गया है कि सौम्या ने अपनी कक्षा में एक पहेली पूछी, तुम न बुलाओ मैं आ जाऊंगी, न भाड़ा न किराया दूंगी, घर के हर कमरे में रहूंगी, पकड़ न मुझको तुम पाओगे, मेरे बिन तुम रह तुम ना रह पाओगे, बताओ तो मैं कौन। और बच्चों ने उसे समझ भी लिया और जवाब दिया हवा।
और रवि तुमने बिल्कुल सही जवाब दिया। तो इस प्रकार बच्चों और जो सौम्या के बीच जो भी वार्तालाप हुई है वो मौखिक भाषा का ही उदाहरण। आपने ध्यान दिया कि सौम्या ने बोलकर पहेली पूछी और रवि ने उसे सुनकर उत्तर दे दिया, तो ये मौखिक भाषा का ही तो रूप है। और ध्वनियों का उच्चारण द्वारा भाव और विचारों को बोलकर प्रकट करता है। तो भाषा के इस रूप को सीखने के लिए मनुष्य को किसी औपचारिक प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती। वैसे भी हम जहाँ जन्म लेते हैं वहाँ पर अगर जो भी भाषा बोली जाती है उसे हमें सिखाया नहीं जाता, वो हम अपने आप सुनकर सीख जाते हैं। और भाषा के इस रूप को परस्पर बातचीत, फ़ोन रिकॉर्ड, रेडियो तथा दूरदर्शन आदि में प्रयोग किया जाता है। भाषा के मौखिक रूप का प्रयोग कहाँ होता है? बातचीत करने में, फ़ोन में, रिकॉर्ड में, रेडियो में, दूरदर्शन में आदि में। ये है भाषा का दूसरा रूप, लिखित भाषा। भाषा के जिस रूप में एक व्यक्ति लिखकर अपने विचारों को प्रकट करता है तथा दूसरा व्यक्ति पढ़कर उसे उनके विचारों को समझता है, उसे लिखित भाषा कहते हैं। अब देखिए, राहुल ने एक पेन का विज्ञापन तैयार किया है। अब राहुल बता रहा है माँ को, जबकि माँ तो उसे देखकर समझ गई है कि ये एक पेन का विज्ञापन है। अभी अभी आप पढ़ रहे हो, आपके सामने एक चित्र है और चित्र के माध्यम से आप ये समझ पा रहे हो कि यहाँ क्या लिखा है और ये क्या बताना चाहते हैं। तो ये भाषा का लिखित रूप है जिसे आप पढ़कर समझ सकते हैं। और किसी को अगर विचारों को लिखित भाषा में प्रकट करना होता है तो वो लिखकर उसको प्रकट का रूप, यह रूप स्थायी होता है। कौन सा? लिखित रूप, क्योंकि जो लिखा हुआ होता है वह हमेशा के लिए यूँ ही बना रहता है। जैसे हम दूरदर्शन में अगर समाचार सुनते हैं तो अगर हम उसे दोबारा सुनना चाहते हैं तो हमें नेट सोशल मीडिया का सहारा लेना पड़ता है। लेकिन अगर हमें अखबार पढ़ा है, उस अखबार को हम जितने समय बाद चाहे उस अखबार को हम पढ़ सकते हैं और वो आ, समाचार दोबारा से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो जो लिखित रूप है वो भाषा का स्थायी रूप है और इस रूप के प्रयोग के लिए औपचारिक प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। बच्चे को भी सिखाया जाता है, हिंदी, अंग्रेजी, जिस भी भाषा को सीखना होता है उसके लिए औपचारिक यानी स्कूल जाना बहुत ही आवश्यक है लिखित भाषा के लिए। जो साक्षर और पढ़े लिखे लोग हैं वही इस रूप का प्रयोग अच्छी तरह कर पाते हैं। हमें भाषा विशेष की ध्वनि चिन्हों की लिपि का ज्ञान आवश्यक है। भाषा के लिखित रूप द्वारा ही ज्ञान को संचित किया जा सकता है। इसी माध्यम से ज्ञान एक देश से दूसरे देश के और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचता है। तो ये मैंने आपको पहले भी समझाया था कि किस प्रकार से जो भाषा है मानव को भाषा का लिखित लिखित रूप की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि उन्हें अपना ज्ञान संचित करके रखना था आने वाली पीढ़ी के लिए।
अब आगे देखिए, अब भाषा जो हमने पढ़ी उस भी भाषा के दो रूप, लिखित और मौखिक, लेकिन उसी भाषा के भी एक अनेक रूप हैं जो हम पढ़ते हैं। भाषा की भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी। हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है। राष्ट्रभाषा उसे कहते हैं जिसका प्रयोग देश के अधिकांश निवासियों द्वारा किया जाता है और हिंदी भारत के कोने-कोने में बोली और समझी जाती है। भारत में हिंदी लगभग सत्तर प्रतिशत बोली व समझी जाती है, इसलिए भारत की राष्ट्र भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी है। तो देखिए, हमारा जो भारत है वो एक बहुभाषी देश है, जहाँ अलग-अलग तरह की भाषाएँ बोली जाती हैं, लिखी जाती हैं और समझी जाती हैं। लेकिन राष्ट्रभाषा वही होती है जिसके जिसको देश के अधिकांश निवासी जिसका प्रयोग करते हैं। और हमारे भारत में देश का ज़्यादातर जो जनसंख्या है वो हिंदी भाषा का ही प्रयोग करती है, इसलिए जो भारत हिंदी है वो भारत की राष्ट्रभाषा के रूप में जानी जाती है। आगे देखिए, राजभाषा। राजभाषा का अर्थ है राजकाज की भाषा, अर्थात जिस भाषा का देश के कार्यालयों में राजकाज के लिए प्रयोग किया जाता है उसे राजभाषा कहते हैं। हमारी राजभाषा भी आ, हिंदी है। कहीं कहीं जो चार क्षेत्रों में बांटा गया है भारत को, क क्षेत्र, ख क्षेत्र और ग क्षेत्र। क क्षेत्र जहाँ पर हिंदी ही समझी भी जाती है, पढ़ी भी जाती है, और जो ख क्षेत्र है वहाँ पर एक उनकी खुद की भाषा होती है और दूसरी भाषा हिंदी या अंग्रेजी होती है। और ग क्षेत्र है वहाँ पर हिंदी नहीं पढ़ी जाती या समझी जाती। वहाँ पर क्या किया जाता है कि एक अंग्रेजी और एक उनकी जो भाषा होती है ग क्षेत्र, जैसे तमिलनाडु, केरल, वहाँ पर दोनों ही भाषाएँ चलती हैं। वो राजकाज की भाषा वहाँ पर अंग्रेजी भाषा रहती है। तो लेकिन अब जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी, अब हिंदी को एक पूर्ण रूप से राष्ट्रभाषा का दर्जा देने के लिए प्रयासरत हैं। बहुत सारे कार्य किए जा रहे हैं, हिंदी को जगह जगह अनिवार्य किया जा रहा है। तो आशा करते हैं कि भविष्य में हिंदी और भी ज़्यादा निखर कर सामने आएगी। तो हमारी जो राजभाषा है वो क्या है? हिंदी है। राजकाज क्या होता है? जो भी कार्यालय के काम होते हैं, जो भी शासन प्रणाली के काम होते हैं, हमारी सरकार जिस भाषा का प्रयोग करती है वही भाषा क्या होती है? राजकाज की भाषा होती है।
अगली हमारी
मातृभाषा।
मातृभाषा का अर्थ है माँ द्वारा प्राप्त भाषा। जिस भाषा को बालक अपनी माँ या अपने परिवार द्वारा सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। मातृभाषा में सबसे पहले बालक का परिचय होता है। अगर किसी बच्चे की माँ या परिवार के लोग मराठी बोलते होंगे तो वह बच्चा भी मराठी ही बोलेगा। मातृभाषा नाम से ही स्पष्ट है, माँ द्वारा प्राप्त भाषा, यानी जो भी बच्चा परिवार से सीखता है उसको क्या कहते हैं? मातृभाषा कहते हैं। अब कुछ बच्चों का प्रश्न होता है कि मैम हम बागड़ी बोलते हैं या हम कोई हरियाणवी बोलते हैं, कोई किसी अलग-अलग तरह की बोलते हैं, तो कहते हैं कि हमारी मातृभाषा तो बागड़ी है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि बागड़ी है वो तो एक बोली है और उसे भाषा का रूप नहीं दिया जा सकता। हमारी मातृभाषा अगर हम कहते हैं तो वो हिंदी ही है जिसे हम सीखते हैं। आगे है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के तहत 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा मिला। प्रत्येक वर्ष हम 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। ये तो आप सब भी जानते होंगे कि जो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 343 और 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ था और तब से लेकर आज तक हम 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। आज विश्व में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषाओं में हिंदी का दूसरा स्थान है। आ, हिंदी को बहुत सारे जो दूसरे देश हैं वहाँ पर भी बहुत अधिक हिंदी का प्रचलन है। फिजी जैसे फिजी हो गया, फिजी में बहुत ज़्यादातर जो भी लोग हैं वो हिंदी का ही प्रयोग करते हैं। तो भारत की संपर्क भाषा हिंदी है, विश्व की संपर्क भाषा अंग्रेजी है। अब देखिए संपर्क भाषा किसे कहते हैं? संपर्क भाषा कह, उसे कहा जाता है जिससे हम किसी से अपना संपर्क कर सकते हैं। अब मैं आपसे संपर्क कर रही हूँ किस भाषा के माध्यम से? हिंदी के माध्यम से। अगर आप हिंदी नहीं समझते और आ, मैं आपके सामने हिंदी पढ़ाई जा रही हूँ तो क्या आप उसे समझ पाएंगे? नहीं। और अगर आप उसे नहीं समझ पाएंगे तो वो आपकी संपर्क भाषा नहीं है। जिस भाषा को आप समझ सकते हैं, जैसे कि अगर हम यहाँ से अमेरिका चले जाते हैं तो हम वहाँ पर हिंदी बोलेंगे कोई नहीं समझेगा, तो हम वहाँ पर अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करेंगे। तो हमारे लिए उस समय जो अंग्रेजी है वो क्या हो जाएगी? संपर्क भाषा हो जाएगी।
बताया गया कि भारत की संपर्क भाषा हिंदी है, क्योंकि हम आ, वैसे तो बहुभाषी देश है, लेकिन फिर भी ज़्यादातर जो निवासी हैं वो हिंदी का प्रयोग करते हैं। तो अगर आप कोई भी बोली बोलते हैं दूसरी, तो आप वहाँ जाकर क्या किसी दूसरे से बात करनी होगी तो आप हिंदी का प्रयोग करोगे, उस समय हिंदी ही आपकी संपर्क भाषा होगी। लेकिन विश्व में अगर आपको जैसे कि हमें पता है कि जो अब वैश्वीकरण बहुत हो चुका है, व्यापार एक दूसरे देश से हो रहा है, मिलजुल कर काम कर रहे हैं, तो उसमें क्या है कि जो भाषा है उसमें अंग्रेजी ही एक संपर्क भाषा है जिसके माध्यम से हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर सकते हैं। अब देखिए, भारत की मान्यता प्राप्त भाषाएं। संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है। संस्कृत, हिंदी, असमिया, ओडिया, उर्दू, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, डोगरी, तमिल, तेलुगु, गुजराती, नेपाली, पंजाबी, बंगला, बोडो, मराठी, मणिपुरी, मलयालम, संथाली, सिंधी, मैथिली। स्वतंत्रता के पश्चात हिंदी सहित सभी भारतीय भाषाओं का तेजी से विकास हुआ। कोई भी बोली जब आ, किसी भी बोली में साहित्य रचित रचना होने लग जाती है या फिर उसका अपना कोई अस्तित्व बन जाता है, जैसे कि इस समय जो भोजपुरी है वो एक बोली है, लेकिन भोजपुरी फ़िल्में, भोजपुरी गाने, भोजपुरी साहित्य बढ़ चढ़ कर आगे बढ़ रहा है। तो हो सकता है कि भविष्य में जो भोजपुरी बोली है वो एक भाषा का रूप ले ले, क्योंकि जो बाईस भाषाएँ हैं वो भी इसी प्रकार की एक बोलियाँ थी जिनका धीरे धीरे विकास हुआ, जिसमें साहित्य लिखे जाने लगा, ज़्यादातर लोग उसको पढ़ना पसंद करने लगे, समझना पसंद करने लगे, तो वो एक भाषा का रूप उन्होंने धारण कर लिया और उस बोली को संविधान में भाषा के रूप में मान्यता प्रदान कर दी। ऐसा नहीं है कि भारतीय संविधान जब बना था तो इसमें जो 22 भाषाएँ हैं वो सारी उसी समय उसके अंदर डाल दी गई थी संविधान में, नहीं, ये संविधान में संशोधन होते गए थे। संविधान में कभी भी परिवर्तन नहीं होते, परिवर्तन नहीं हो सकता संविधान में, संविधान में सिर्फ संशोधन हो सकता है। तो तीन संशोधन हुए। सबसे पहले जो आठ हमारी जो भाषाएँ थी, चौदह भाषाएँ थी, वही इस संविधान की आठवीं अनुसूची में रखी गई थी। लेकिन धीरे धीरे तीन संशोधन हुए जिनके तहत जिन बोलियों का विकास होता रहा उन्हें भी भाषाओं का रूप दे दिया गया।
अब देखिए बोली, बोली किसे कहते हैं? मैंने पहले भी बताया था कि बोली आ, क्या होती है कि एक क्षेत्र विशेष में बोले जाने वाली भाषा का विशिष्ट रूप बोली कहलाता है। बोली का साहित्य लिखित न होकर मौखिक ही रहता है। देखिए जो भी कहीं जो बोली है, सबसे पहले तो ये जान लीजिए बोली है उसका एक सीमित क्षेत्र होता है, क्योंकि भाषा का जो क्षेत्र होता है वो बहुत विस्तृत होता है और बोली का जो क्षेत्र होता है वो बहुत ही सीमित होता है। उसमें कोई साहित्य नहीं लिखा जाता, क्योंकि जब तक उसमें साहित्य नहीं लिखा जाएगा तब तक वो बोली का रूप है। बोली में ही मुहावरे, लोकोक्तियाँ, लोकगीत, लोक कथाओं आदि का सौंदर्य देखा जा सकता है। इससे एक अंचल विशेष प्रभावित होता है। मतलब कि अगर आप बागड़ी बोल रहे हैं तो वो बागड़ी ही जो लोग हैं वो बागड़ी आपको अच्छे से समझ सकते हैं, आपके गांव के ही लोग उसे अच्छे से आ, समझ सकते हैं, उससे प्रभावित हो सकते हैं। अगर बागड़ी भाषा में कोई भी नाटक कुछ भी जैसे भी हम देखते हैं यूट्यूब वगैरह पर, तो वो सब चीज़ें क्या हैं कि वो हमें ही प्रभावित कर सकती है, हम उसको सुनना पसंद करते हैं। उसको अगर कोई और देखेगा तो शायद उसको इतना पसंद ना करे या उसे समझ भी ना आए। लिखित साहित्य के अतिरिक्त अन्य सभी प्रकार का सौंदर्य बोली में प्रकट होता है। केवल प्रचलित मौखिक रूप होने के कारण यह स्थान स्थान पर बदलती रहती है। इसकी तुलना में भाषा का क्षेत्र व्यापक होता है। देखिए यहाँ जो सिरसा में जो हम भाषा जो बोली बोली जाती है बागड़ी, उससे आगे हम जाएंगे उसकी उसका सारी जगह मतलब हरियाणा में लगभग हरियाणवी बोली जाती है, लेकिन उस हरियाणवी बोली के ही अलग अलग रूप होते हैं। लेकिन क्योंकि उसकी भाषा जो बोली है उसका क्षेत्र बहुत सीमित होता है, इसलिए अगर हम कह दें कि पूरी हरियाणवी, फिर तो वो एक भाषा का रूप ले लेती है, क्योंकि हरियाणवी तो बहुत उसका जो क्षेत्र है वो तो बहुत विस्तार विस्तृत है। आगे देखिए, क्षेत्र के आधार पर हिंदी बोलियों का विभाजन। अब क्षेत्र के आधार पर हमने क्या कर दिया, जो बोलियां थी यानी कि हिंदी जो भाषा है उसकी जो बोलियां हैं उसका विभाजन कर दिया। कैसे? जैसे कि पूर्वी हिंदी, अब पूर्वी हिंदी में अवधी, बेगली और छत्तीसगढ़ी, ये तीनों जो हैं वो बोलियां हैं, अवधी, बेगली और छत्तीसगढ़ी। लेकिन किसकी? हिंदी भाषा की। और किस की है ये? जो पूर्वी हिस्सा है उसमें जो बोली जाती है वहाँ पर उन बोलियों को पूर्वी हिंदी की बोलियां कहा जाता है। अब आगे है जैसे पश्चिमी हिंदी, खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रज भाषा, बुंदेली, कन्नौजी। अब देखिए मथुरा, गुड़गांव, यहाँ के आसपास का जो भी क्षेत्र है वो सारा ही किस में आता है? पश्चिमी हिंदी में आता है। खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रज भाषा, यहाँ पर ये बोलियां हैं जो बोली जाती है। खड़ी बोली हिंदी को ही कहा जाता है।
राजधानी राजस्थानी हिंदी, तो राजस्थानी हिंदी में क्या होता है? जयपुरी, जोधपुरी, मेवाड़ी, हातोड़ी, मेवाती, ये सब बोलियों का रूप है। ये सारे ही जो राजस्थान में बोली जाती हैं, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग, क्योंकि बोलियां हैं, इनका सीमित क्षेत्र होता है। अब है पहाड़ी हिंदी। अब पहाड़ी हिंदी में जो बोली है वो है गढ़ गढ़वाली, हिमाचली, कुमाऊनी, मंडियाली आदि। और फिर है बिहारी हिंदी, मैथिली, मगही, भोजपुरी, अंगिका, वज्जिका आदि। तो ये सब जो बिहार में जो बोली जाती है, जो बोलियां मैथिली, मगही, इनमें थोड़ा थोड़ा सा अंतर होता है, ज़्यादा अंतर नहीं होता। जगह बदलते ही जो बोली है उसका थोड़ा सा रूप और बदल जाता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो हिंदी है उसको आ, कितने पांच पांच भागों में बांटा गया है और उन पांच भागों की अलग-अलग बोलियां भी बताई गई है। अब हम पढ़ेंगे उपभाषा। देखिए, पहले तो हमने पढ़ी भाषा। भाषा जिसका एक बहुत ही विस्तृत क्षेत्र होता है, यानी कि जैसे हिंदी, हिंदी पूरे भारत के लिए हमारे लिए राष्ट्रभाषा है। फिर हमने पढ़ी बोली, बोली का सीमित क्षेत्र होता है। अब है उपभाषा। उपभाषा बोली और भाषा के बीच का जो भाग है वो उपभाषा कहलाती है, जिसका क्षेत्र बोली से तो ज़्यादा विस्तृत रूप होता है, विस्तारित रूप होता है, जिसका विस्तार बहुत ज़्यादा होता है और जिसमें साहित्य रचना होती है, लेकिन वो भाषा की तरह भी नहीं है। यानी कि बोली से, जिसका क्षेत्र बोली से बड़ा हो और भाषा से कम हो, उसको उपभाषा कहा जाता है। जिस बोली में साहित्य की रचना की जाने की जाने लगे, जैसे कि मैथिली, अवधी, ब्रज भाषा। अब ब्रज भाषा में क्या होता है, हमारे जो लेखक हैं वो बहुत सारे लेखक हैं वो ब्रज भाषा में कविताएं लिखते हैं, बहुत सारे गद्य पद्य साहित्य साहित्य लिखते हैं, लेकिन वो है तो एक बोली ही, लेकिन जब उसमें साहित्य की रचना की जाने लगी तो वो उसको जब तक भाषा का दर्जा नहीं मिला तब तक वो भाषा ना होकर उपभाषा बन जाती है। इस प्रकार से जो बोली से जिसका क्षेत्र ज़्यादा हो और भाषा से थोड़ा कम, उसको क्या कहा जाता है? उपभाषा कहा जाता है, जिसमें साहित्य की रचना होने लगती है। और उप, इसमें बताया गया इन चारों में ही उत्तम साहित्य उपलब्ध है। जैसे अभी बताया था कि जिनमें साहित्य लिखा जाने लग जाता है वो बोली ना होकर पहले उपभाषा का रूप ले लेती है, अगर उसका और भी विस्तार हो जाता है तो वो भाषा का रूप ले लेती है।
अब है भाषा एवं बोली में अंतर। भाषा व बोली में क्या अंतर है? देखिए, भाषा का क्षेत्र विस्तृत होता है, जबकि स्थानीय रूप होने के कारण बोली का क्षेत्र अपेक्षाकृत सीमित होता है। भाषा हिंदी है, जबकि बोली बागड़ी है। अब बागड़ी का जो क्षेत्र है वो तो बहुत सीमित है और जो हिंदी है उसका क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा विस्तृत है। अब है भाषा में साहित्य रचना होती है, बोली में साहित्य रचना नहीं होती। भाषा का प्रयोग सरकारी कामकाज में किया जाता है, बोली का प्रयोग क्षेत्र विशेष में बोलचाल के लिए करते हैं, जैसे कि हम करते हैं। हरियाणवी भाषा का प्रयोग हमारी बोलचाल की भाषा में करते हैं, लेकिन जब भी हमें राजकाज की भाषा करनी हो, यानी कार्यालयी भाषा, देखिए सबसे बड़ी तो सरकार है, सरकार जिस भाषा का प्रयोग करती है वो हिंदी है या अंग्रेजी है, तो वो हमारी राजकाज की भाषा, यानी हमारे लिए भारत के लिए तो हिंदी हमारी राजकाज की भाषा है, लेकिन और जो बोली है वो बहुत ही सीमित क्षेत्र की होती है, इसलिए उसमें सिर्फ बोलचाल की भाषा ही रखी जाती है, उसमें साहित्य नहीं लिखा होता, पढ़ा नहीं नहीं जाता। अगर साहित्य लिखा जाने लग जाता है तो वो उपभाषा का रूप ले लेती है और उसका जो क्षेत्र है वो और भी विस्तृत हो जाता है। अब है लिपि। लिपि का अर्थ है लिखने का ढंग। यह विद्वानों द्वारा प्रत्येक भाषा लेखन के लिए अलग-अलग तैयार की गई है, जैसे संस्कृत, हिंदी, मराठी, संथाली, नेपाली, बोडो आदि भाषाओं की लिपि है देवनागरी। देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ। अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच आदि भाषाओं की लिपि है रोमन। यूरोप की अधिकांश भाषाएं थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ। तो अब देखिए लिपि किसे कहते हैं, मैंने पहले भी बताया है कि जैसे ए, आ, ई, ई, उ जो है क, ख, ग, वो एक जो भाषा जो ध्वनि हम उच्चारित करते हैं उनको एक लिखित रूप दे दिया गया। अब हमें पता है कि हम जब भी लिखते हैं तो वो हमें पता है कि ये रोमन लिपि है। जब हम ब लिखते हैं तो हमें पता है ये देवनागरी लिपि है, यानी जो अंग्रेजी बोलते हैं वो रोमन लिपि है, क्योंकि वहाँ उनकी जो ध्वनि है वो ए बी सी डी वो निश्चित रूप से वही है, उसी के माध्यम से भाषा बनी है उनकी, और उसी जो व्याकरण को वो लेते हैं। तो इस तरह से जो हमारे लिखने का जो ढंग है वो लिपि कहलाती है। और हमारी जो देवनागरी लिपि है वो एक वैज्ञानिक पद्धति की लिपि है, मतलब जैसा उसमें लिखा जाता है वैसा ही उसमें बोला जाता है। अंग्रेजी भाषा की रोमन लिपि की तरह नहीं है, जो लिखा कुछ हो जाता है और पढ़ा कुछ जाता है, कहीं पर जो शब्द हैं वो उच्चारित भी नहीं होते और उनका प्रयोग होता है, यानी साइलेंट बोल देते हैं जिसे हम।
तो इस प्रकार से जो लिखने का ढंग है उसको क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। जो यूरोप की जो भी जितनी अधिकतर जो भाषाएं हैं वो ज़्यादातर रोमन लिपि का ही प्रयोग करती हैं। उर्दू तथा अरबी जो बोलियां हैं, जो भाषा है, उनकी जो लिपि है वो है फारसी। पंजाबी की लिपि है गुरुमुखी। यानी सभी के लिखने का तरीका अलग है तो सभी की लिपि भी अलग ही होगी। अतः हम कह सकते हैं भाषा लेखन के लिए निश्चित चिन्हों की व्यवस्था को क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। निश्चित चिन्हों की व्यवस्था को ही क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। हम पढ़ सकते हैं कि देवनागरी लिपि विश्व की एकमात्र वैज्ञानिक लिपि है। देवनागरी लिपि, ये देवनागरी लिपि की विशेषताएं हैं जो आपको पता होना चाहिए। देवनागरी लिपि बाएं से दाएं लिखी जाती है। अधिकांश लिपियां बाएं से दाएं लिखी जाती है, पर फारसी लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती है। कंप्यूटर पर यूनिकोड द्वारा देवनागरी में लिखे लेख का किसी भी भाषा में अनुवाद किया जा सकता है। अब जो एक सॉफ्टवेयर है कंप्यूटर पर जो यूनिकोड है उसके माध्यम से क्या करते हैं कि देवनागरी लिपि में जो लेख लिखे हैं उसका अनुवाद हम कर सकते हैं। यानी हिंदी में लिखा कोई भी लेख है उसका किसी भी भाषा में अनुवाद कर अनु, अनुवाद कर सकते हैं। ये हमारे हिंदी की जो देवनागरी लिपि है उसकी विशेषताएं हैं। अब हम पढ़ते हैं, हम पीछे पूरे पाठ के अंतर्गत हम साहित्य साहित्य की बातें करते आए हैं। हमें पता होना चाहिए साहित्य होता क्या है कि प्रत्येक भाषा में ज्ञान का अथाह भंडार है, वह पीढ़ियों से संचित होता आ रहा है। यह ज्ञान ही साहित्य है। साहित्य ज्ञान का संचित कोश है, युगों से एकत्रित ज्ञान का भंडार। हमने पहले भी कहा था कि लिखित जब भाषा का विकास हो रहा था तो जो मानव है उसको लिखित भाषा की आवश्यकता क्यों हुई? क्योंकि वो अपने ज्ञान को संचित कर कर आने वाली पीढ़ी के लिए रखना चाहे चाहता था। तो वो कैसे रख सकता था? वो साहित्य के माध्यम से रख सकता था। यानी उन्होंने कविताएं लिखी, तरह तरह के आत्मकथाएं लिखी, जीवनियाँ लिखी, जो हमारे राजा महाराजा थे उनकी प्रशंसा में लेख लिखे, वो सारे आज हम जिनको हम पढ़ पाते हैं उनको हम क्या कहते हैं? साहित्य कहते हैं। और साहित्य कितने प्रकार के होते हैं? साहित्य दो प्रकार के होते हैं, गद्य साहित्य और पद्य साहित्य। अब गद्य साहित्य क्या होता है? कि गद्य साहित्य में साहित्यकार सामान्य रूप से बोलचाल की भाषा में अपने विचार प्रकट करता है। उसे गद्य साहित्य के अंतर्गत जैसे कहानी, कथा, संस्मरण, निबंध, मतलब जिस साहित्य के अंदर भाषा को ज़्यादा बनावटी नहीं किया जाता, जिसमें अलंकार, छंद, ऐसी किसी चीज़ के माध्यम से, ऐसे किसी भी जो है उनके माध्यम से भाषा को उत्कृष्ट करने की आवश्यकता नहीं है, अपितु जो हम समझ सकते हैं एक सरल भाषा के अंदर लिखा जाता है उसको गद्य साहित्य कहते हैं।
अब हमें पता है कहानी है, कथा है, संस्मरण है, निबंध है, पत्र है, वहाँ कोई किसी प्रकार की तुकबंदी नहीं होती, किसी प्रकार के उसमें अलंकारों का प्रयोग नहीं होता। ठीक है, तो हम देख रहे हैं हमारे साहित्यकार हैं जैसे मुंशी प्रेमचंद जी, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद। मुंशी प्रेमचंद जी ने उपन्यास लिखा था गोदान, उच्च कोटि का उपन्यास है। और महादेवी वर्मा कहानी गिल्लू, जयशंकर प्रसाद ने नाटक लिखा था ध्रुव स्वामिनी। तो ये सारी विधा है वो क्या है, गद्य साहित्य की है। इसके बाद आता है पद्य साहित्य। पद्य साहित्य में साहित्यकार तुकबंदी करता है तथा लय द्वारा अपने विचारों को व्यक्त करते हैं। पद्य साहित्य के अंतर्गत क्या क्या आता है, छंद, पद, सवैया, सोरठा, कविता, दोहा आदि। देखिए कबीरदास के दोहे हम पढ़ते हैं और कितने ही लेखक हैं, कितने ही कवि हैं जिनकी कविताएं हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, वो सब किसमें आते हैं, पद्य साहित्य में आते हैं। पद्य साहित्य के अंदर अलंकारों का प्रयोग किया जाता है, छंदों का प्रयोग किया जाता है। छंद बहुत प्रकार के होते हैं, सभी छंदों का प्रयोग किया जाता है। तो उस प्रकार से वो पद्य साहित्य बन जाते हैं। उनको हम आम बोलचाल की भाषा नहीं कह सकते, उनको हमें समझना पड़ता है, उनके भाव समझने पड़ते हैं। अब यहाँ दिया गया कथा, संस्मरण, निबंध, पत्र, ये जो इसके उदाहरण दिए गए हैं ये पुस्तक की किसी खराबी के कारण है, यहाँ पर ये नहीं आएंगे, ये हमारे गद्य साहित्य के ही हैं। अब देखिए साहित्यकार हैं कौन-कौन से जो पद्य साहित्य का हम जिक्र कर रहे हैं, बिहारी, बिहारी सतसई और तुलसीदास, रामचरितमानस, कबीरदास, बीजक। तो जो रामचरितमानस है इस, इसको तो आपने काफ़ी बार सुना होगा, बहुत ही उच्च कोटि की रचना है तुलसीदास जी की। ये सब छंदों के माध्यम से लिखी गई है। बिहारी की सतसई है जो, बीजक है जो, तो वो छंदों के माध्यम से ही लिखी गई है। इनको पद्य साहित्य में सम्मिलित करते हैं।
भाषा एवं
व्याकरण। भाषा भावों और विचारों की अभिव्यक्ति का साधन है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। भाषा की व्यवस्था हमारे भावों को आकार देती है। देखिए भाषा की व्यवस्था भावों को आकार कैसे देती है? आपके मन में कोई भाव पैदा होते हैं, अगर वो भाव आप बताना चाहते हो लेकिन भाषा व्यवस्थित नहीं है, मतलब आपके बोलने का तरीका सही नहीं है, तो आप के जो भाव हैं, जो वो जो विचार हैं, वो अगला व्यक्ति नहीं समझ पाएगा। इसको छोटे से उदाहरण से देखते हैं। देखिए कि एक व्यक्ति किसी कहता है कि रोको मत जाने दो, तो इससे हमने क्या समझा, क्या भाव लिया? हमें ये लगा कि जो व्यक्ति जा रहा है उसको दूसरा व्यक्ति कह रहा है कि उसको रोको, उसको जाने मत दो। लेकिन अगर वही व्यक्ति इस शब्द को ऐसे बोलता है, रोको मत जाने दो, मतलब जो व्यक्ति जा रहा है उसको रोको मत, उसको जाने दो। तो भाषा का व्यवस्थित रूप होता है वही सही भाव व विचार को प्रस्तुत करता है।
और ये जो भाषा का व्यवस्थित रूप है ये कौन सिखाता है? ये व्याकरण सिखाती है। व्याकरण बताती है कि हमें भाषा का कौन सा रूप किस तरीके से उसका इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि इसमें एक उदाहरण दिया गया है कि गाय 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 को हम गाय लिखेंगे तो वो गाय ही हमारे सामने एक छवि उभर जाएगी, क्योंकि गाय हमारी देखी हुई है। लेकिन जब उस गाय के जो शब्द है, जो वर्ण है, वो आगे पीछे कर देते हैं और उसका यगा बना देते हैं तो वो क्या बन जाएगा? ऐसा हमारे समझ में ही नहीं आएगा कि वो है क्या। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि जो भाषा का व्यवस्थित रूप है, व्याकरण हमें भाषा का शुद्ध ज्ञान करवाता है। मतलब शुद्ध ज्ञान ऐसे कह सकते हैं कि जो भाषा में है लिंग, वचन, कारक, उनके माध्यम से भाषा को एक एक अच्छा ढांचा देता है, जिससे हम अपने भाव और विचारों की एक अच्छी सही प्रकार से अभिव्यक्ति कर सकते हैं। तो देखिए बताया गया कि भाषा केवल पढ़ यही नहीं है कि जो व्याकरण के द्वारा हम सिर्फ भाषा को लिखना, पढ़ना और बोलना ही सीखते हैं, समझना भी सीखते हैं। अब बोलना कैसे सीखते हैं? देखिए बोलना हमें व्याकरण सिखाती है। कैसे सिखाती है? हम खास कर से जो हरियाणा प्रदेश है, यहाँ पर क्या होता है कि स तीन होते हैं और अलग-अलग उनका उच्चारण होता है, स, श और श। तो स, स, श और श में जो भेद है वो हमें व्याकरण बताती है। जबकि आम तौर की जो निरक्षर जो लोग होते हैं, जो अनपढ़ होते हैं, वो तीनों ही जो तीन प्रकार के जो स, श, श होते हैं, उनका एक ही स ही उसका शब्द लिया जाता है। अब ये देखिए, हमें भाषा के शुद्ध रूप संबंधी नियमों का ज्ञान कराने वाला शास्त्र व्याकरण कहलाता है। अब देखिए, व्याकरण में भाषा के लिखित और मौखिक दोनों रूपों का अध्ययन किया जाता है। व्यवहारिक दृष्टि से भाषा की लघुत्तम इकाई वाक्य है। वाक्य शब्दों से और शब्द वर्णों से बनते हैं। व्याकरण वर्ण, शब्द और वाक्य विषयों के विस्तृत ज्ञान का ग्रंथ है। हमने सबसे पहले क्या सीखा? वर्ण सीखे। वर्ण हमने की, और वर्ण से क्या बने? वर्ण हमें व्याकरण ने सिखाए, क्योंकि लिपि है वो तो एक, और फिर उससे शब्द बने, शब्दों से क्या बने? वाक्य बने। तो ये जो विस्तृत ज्ञान है, वर्ण से शब्द, शब्द से वाक्य का जो ज्ञान है, वो हमें कौन दे रहा है? व्याकरण दे रहा है। इस आधार पर व्याकरण के तीन भेद हो जाते हैं। कौन कौन से? वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। ये हम अपने आने वाले जो अध्याय हैं उनमें विस्तार पूर्वक इनको पढ़ेंगे कि किस प्रकार से वर्ण विचार है, जो वर्णों की बनावट है, उनका जो उच्चारण है वो हमें व्याकरण सिखाता है। शब्दों के भेद, उनकी उत्पत्ति कैसे हुई, कहाँ कहाँ से कौन से शब्द आए, उनका प्रयोग या फिर वाक्य कैसे बनेंगे, उनकी रचना किस प्रकार से होंगे, विराम चिन्हों का प्रयोग हम कैसे कर सकते हैं, ये हम आने वाले अध्याय में विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। तो यहीं तक था आज का हमारा जो अध्याय, व्याकरण का प्रथम अध्याय था, और आशा करती हूँ सभी को समझ आया होगा। धन्यवाद।